नमस्कार, Competition Community के एमसीक्यू सीरीज में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और मैं लेके आ चुका हूं मेरे सब्जेक्ट सीजीजीएस का ये पांचवा और अंतिम वीडियो जो कि बेस्ड है किस पे, एमसीक्यूज पे। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से हम स्थानीय स्वशासन मतलब लोकल सेल्फ गवर्नमेंट और इसमें ग्रामीण और नगरी मतलब रूरल और अर्बन दोनों में से क्वेश्चंस को देख लेंगे। क्लियर? तो बिना टाइम को वेस्ट करें हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। आ जाते हैं सबसे पहले अपने पहले प्रश्न या पहले क्वेश्चन पर। देखिए पहला क्वेश्चन, ग्राम सभा के विषय में क्या सही है? तो यहां से दो कीवर्ड्स पकड़ो, एक क्या है, हमें ग्राम सभा के बारे में क्वेश्चन है, दूसरा बताना है क्या सही है। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं, पहले स्टेटमेंट को पढ़ते हैं। ग्राम सभा की बैठक में एक बटे दस या वन बाय टेन गणपूर्ति की आवश्यकता होती है। गणपूर्ति मतलब कोरम। ठीक है, अच्छा पहले स्टेटमेंट्स को पूरा पढ़ लेता हूं फिर एक्सप्लेनेशन पे जाऊंगा। ग्राम सभा की बैठक में एक बटे तीन महिलाओं की उपस्थिति आवश्यक है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है गणपूर्ति के लिए सरपंच और पंच उत्तरदायी या रिस्पॉन्सिबल होते हैं। चौथा कहता है अनुसूचित क्षेत्र में मतलब शेड्यूल्ड एरियाज में अध्यक्ष हमेशा ग्राम सभा के सदस्य से ही चुने जाएंगे जो कि अनुसूचित जनजाति वर्ग से ही होगा, परंतु वह जो व्यक्ति है कोई पंचायत पदाधिकारी नहीं होगा। पांचवा स्टेटमेंट कहता है गणपूर्ति ना होने पर ग्राम सभा की बैठक स्थगित की जा सकती है। छठवां स्टेटमेंट कहता है स्थगित सम्मेलन जो है उसमें गणपूर्ति की आवश्यकता नहीं होती। सातवां कहता है यदि ग्राम सभा की लगातार पांच बैठकों में गणपूर्ति ना हो तो सरपंच को पदमुक्त किया जा सकता है। अब हम क्या करेंगे, एक एक स्टेटमेंट जो है ना उसको लेकर हम चलेंगे। तो सबसे पहला है ग्राम सभा की बैठक में एक बटे दस गणपूर्ति आवश्यक है। तो देखिए ग्राम सभा की बैठक अगर आपने लाइव क्रैश कोर्स पढ़ा है या कहीं बुक्स में भी पढ़ा होगा तो आप देखेंगे दो तरीके से इसे दिया होता है। एक तो होता है सामान्य क्षेत्र में और दूसरा होता है अनुसूचित, शायद तक ये अनुसूचित नहीं दिख रहा होगा, COCO लोगो आ गया होगा, तो अनुसूचित या नीचे लिख देता हूं शेड्यूल्ड। ठीक है, तो देखिए सामान्य क्षेत्र में अगर हम बात करें तो ग्राम सभा में गणपूर्ति जो है वो होनी चाहिए कुल सदस्यता या टोटल मेंबरशिप का एक बटे दस, जिसमें से एक बटे तीन क्या हो, महिलाएं।
शेड्यूल्ड एरियाज या अनुसूचित क्षेत्रों में होनी चाहिए कितनी? तो कुल सदस्यता का एक बटे तीन, जिसमें से एक बटे तीन होनी चाहिए महिलाएं। मतलब सामान्य क्षेत्र है तो गणपूर्ति एक बटे दस, जिसमें से एक बटे तीन महिला हो। अनुसूचित या शेड्यूल्ड एरिया है तो एक बटे तीन, जिसमें से एक बटे तीन महिला हो। तो क्या पहला स्टेटमेंट सही है कि एक बटे दस गणपूर्ति आवश्यक है? तो बिल्कुल सही है। देखो सामान्य क्षेत्र में एक बटे दस की आवश्यकता होती है। अब कुछ लोग टेंशन लेने लग जाएंगे कि नहीं सर अनुसूचित में तो अलग है, तो देखिए यहाँ पे सामान्य अनुसूचित दोनों नहीं लिखा है, इसलिए अपन सही मान सकते हैं। हाँ, किसी ना किसी कंडीशन में एक बटे दस है। अगर यहाँ पे ना एकदम लिख दे कि अनुसूचित क्षेत्र में, तब यह स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक, अगला स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि ग्राम सभा की बैठक में एक बटे तीन महिलाओं की उपस्थिति आवश्यक है। तो महिलाओं की उपस्थिति तो सामान्य में भी एक बटे तीन देखे हो और अनुसूचित में भी एक बटे तीन या वन बाय थ्री देखे हैं। क्लियर? इसलिए ये जो सेकंड स्टेटमेंट है ये भी करेक्ट है, पहला भी करेक्ट। अब अगर तीसरे स्टेटमेंट को देखो तो कहता है गणपूर्ति के लिए सरपंच और पंच उत्तरदायी या रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि गणपूर्ति या कोरम के लिए सही में रिस्पॉन्सिबिलिटी सरपंच और पंच की ही होती है। तो अपने आप में वैसे तो थर्ड स्टेटमेंट सही है, लेकिन इसके साथ मैं कुछ फैक्ट जो है ना उसको ऐड करना चाहूंगा। देखिए, वैसे तो उत्तरदायित्व या रिस्पॉन्सिबिलिटी गणपूर्ति या कोरम का किसका है, सरपंच और पंच का। तो मान लेते हैं कि लगातार ऐसी तीन बैठकें, मीटिंग्स या सम्मेलन हो गए जिसमें कि कोरम जो है या गणपूर्ति है वो नहीं मिला। तो ऐसे कंडीशन में सरपंच या जो पंच, सीधा सी बात जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसको क्या किया जाता है, तो नोटिस दिया जाता है। समझ में आ गया? अच्छा, अब नोटिस तो दे दिए, साथ में मौका देते हैं कि आगामी दो बैठक, मतलब आने वाली दो बैठकों में क्या आ जाए, ये कोरम ले आए। मान लीजिए ऐसा नहीं हो पाया, मतलब आसान शब्दों में क्या हो गया, तीन लगातार और अगली दो, मतलब लगातार पांच बैठक जो हुई उसमें कोरम नहीं आया। उस कंडीशन में जो विहित प्राधिकारी है, कंसर्न्ड ऑफिसर जो है, वो सरपंच जो है ना उसे पद मुक्त भी कर सकता है। लेकिन याद रखेंगे, पद मुक्ति का ऐसा कोई भी ऑर्डर तब तक नहीं निकलेगा जब तक सरपंच को अपना पक्ष रखने का मौका न दे दिया जाए। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब थोड़ा सा जंप कर दो सीधा सेवेंथ स्टेटमेंट पे। देखोगे यही लिखा है, यदि ग्राम सभा की लगातार पांच बैठकों में गणपूर्ति न हो तो सरपंच को पदमुक्त किया जा सकता है। तो मैंने आपको बताया यस, ऐसा किया जा सकता है। अब एकदम करेंगे कि नहीं, ये डिपेंड करेगा कि सरपंच जो अपना क्लैरिफिकेशन दे रहा है वो कितना सही है। हो सकता है कि कोरोना कारण नहीं करा पाया हो या और भी कोई ऐसा लेजिटिमेट रीजन हो जो कि विहित प्राधिकारिक लगे कि नहीं ठीक है, इसके कारण नहीं हो पाया, तो इसको मौका भी दिया जा सकता है। इसलिए देखना कहीं पे भी पढ़ोगे ना तो सकता है, सकता है लिखता है, ठीक है, ऐसा नहीं लिखता है कि खरीद दिया जाएगा, तो किया जा सकता है, तो सही बात है ये। चलिए अब वापस आते हैं चौथे प्रश्न, सॉरी चौथे स्टेटमेंट को देखते हैं। अनुसूचित क्षेत्र में अध्यक्ष हमेशा ग्राम सभा के सदस्यों में से ही चुने जाएंगे, जो कि अनुसूचित जनजाति वर्ग से ही होगा, परंतु वह कोई पंचायत पदाधिकारी नहीं होगा। अब देखिए, हमने जैसे कि मीटिंग्स को दो कंडीशन में देखा, सामान्य और क्या देखा था, अनुसूचित, वैसे ही अध्यक्षता को भी अगर आप सामान्य और अनुसूचित क्षेत्र में देखोगे ना तो आपको यह पता चलेगा कि सामान्य क्षेत्र में अध्यक्षता ग्राम सभा के बैठक की कौन करता है, तो सबसे पहले सरपंच करेगा, अगर अनुपस्थित है तो उप सरपंच, और अगर दोनों अनुपस्थित हैं उस समय तो उस कंडीशन में जो ग्राम सभा के सदस्य हैं वो अपने मध्य से किसी एक व्यक्ति को निर्वाचित कर लेंगे जो कि उस बैठक की अध्यक्षता करेगा। मतलब सरपंच है तो सरपंच, नहीं तो उप सरपंच, दोनों नहीं है तो जो सदस्य उपस्थित हैं वो अपने बीच में से किसी एक को चुन लेंगे, चलो भाई तुम कर दो अध्यक्षता उस सम्मेलन का या मीटिंग का या बैठक, जो भी कह सकते हैं। अनुसूचित क्षेत्र की अगर मैं बात करूं ना तो ध्यान रखना बाय डिफॉल्ट हमेशा ही जब भी ग्राम सभा की बैठक होगी तो ध्यान रखना हमेशा जनजाति वर्ग से, मतलब एसटी वर्ग का एक ऐसा व्यक्ति अध्यक्षता करेगा जिसको वहां पर जो उपस्थित सदस्य हैं ग्राम सभा में वो क्या करें, अपने मध्य से चुन लें या निर्वाचित कर लें, और वो एसटी व्यक्ति जो चुना जा रहा है वो ऐसा व्यक्ति होगा जो कि पंचायत का पदाधिकारी न हो, मतलब सरपंच पंच न हो। अब उप सरपंच होगा क्या पूछोगे, तो उप सरपंच तो पंचों में से ही बनता है ना, मतलब उप सरपंच तो पंच होबे करेगा, तो पंचायत पदाधिकारी ना हो इसका मतलब न सरपंच होगा ना उप सरपंच होगा ना पंच होगा। तो I hope आप लोग समझ गए कि अनुसूचित क्षेत्र में बाय डिफॉल्ट हमेशा ही सिर्फ एक एसटी व्यक्ति ही अध्यक्षता कर सकता है जो कि उस समय उपस्थित हो ग्राम सभा की बैठक में, और उसे ग्राम सभा के जो सदस्य हैं वो अपने मध्य से क्या करें, चुन लें या निर्वाचित कर लें, और वो जो व्यक्ति है जिसे चुना जा रहा है वो पंचायत का पदाधिकारी ना हो, ऑफिस बियरर ना हो। क्लियर? तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, सही है। पांचवा, गणपूर्ति ना होने पर ग्राम सभा की बैठक, बैठक जो है उसे स्थगित किया जा सकता है। तो हाँ, जब गणपूर्ति नहीं मिलती तो अध्यक्षता करने वाला व्यक्ति जो है वो क्या करता है, किसी एक आगामी तारीख तक बैठक जो है उसको क्या कर देता है, स्थगित कर देता है, और इसलिए ये पांचवा स्टेटमेंट सही है। अब एक बार तो स्थगित कर दिए, मान लीजिए अगली बैठक हुई और उसमें भी गणपूर्ति नहीं हुई, तो क्या फिर से बैठक नहीं होगी? तो ऐसा नहीं है। अगली जो होने वाली बैठक या सम्मेलन है उसमें गणपूर्ति या कोरम जो है वो आवश्यक नहीं होती। ठीक है, फिर आगे बहुत सारे क्लॉजेज हैं जिसका रिलेशन इस क्वेश्चन से नहीं है, इसलिए मैंने अपने आप को यहीं तक रोक दिया। तो याद रखना, स्थगित सम्मेलन में गणपूर्ति की आवश्यकता नहीं होती। ठीक, तो हमें क्या बताना था? हमें बताना था कि कौन कौन से स्टेटमेंट जो है वो सही हैं। तो परीक्षण करने पर यह पता चला कि ग्राम सभा के विषय में ये सातों स्टेटमेंट जो है वो अपने आप में सत्य हैं, और इसीलिए आप कोई ऐसा ऑप्शन ढूंढिए जिसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात या फिर क्या लिखा हो सभी ऑप्शंस पर देखने पर आप देखेंगे कि ये जो ऑप्शन डी है ना, इसमें ये शब्द जो है सभी लिखा हुआ है, इसलिए ऑप्शन डी जो है ये हमारे पहले प्रश्न का होगा सही आंसर। अब थोड़ा सा लग रहा होगा आप लोगों को इसका एक्सप्लेनेशन बहुत लंबा है करके, देखिए मैं आपको बता दूं, CGPSC इवन सीजी व्यापम के द्वारा जो भी पंचायती राज या नगरीय निकाय से प्रश्न आते हैं वो स्टेटमेंट के फॉर्म में होते हैं। तो मैं चाहूं तो सीधा आंसर बता सकता हूं क्या सही है क्या गलत है, लेकिन फिर आपको कभी याद नहीं रहेगा, तो मैं इसलिए थोड़ा सा समझाते भी चल रहा हूं। तो कुछ लोग को ऐसी समस्या होती है कि सर बहुत धीरे बता रहे हो, क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस हैं, लेकिन सीधा आंसर बता दूंगा तो क्या मतलब, फिर आप बुक से पढ़ लोगे, फिर मेरे क्वेश्चंस बताने का और आंसर बताने का क्या मतलब हुआ। ठीक है, तो बेस्ट क्या है, कम से कम मैं समझा भी दूं ताकि आपको डाउट हो तो समझ में तो आए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायत की स्थायी समितियों के विषय में क्या सही है। फिर से देखो दो कीवर्ड है, एक आएगा स्थायी समितियां, दूसरा ग्राम पंचायत। अच्छा, एक तीसरा कीवर्ड भी है क्या, कि क्या सही है बताना है। ठीक, चलिए, तो जब आप बेयर एक्ट को पढ़ोगे ना तो आपको यह पता चलेगा कि ग्राम पंचायत में अधिकतम पांच स्थायी समितियां होती हैं। कितनी स्थायी समितियां होती हैं? पांच स्थायी समितियां होती हैं। अच्छा, नीचे देखोगे तो एक और लाइन लिखा मिलेगा आपको कि कोई भी व्यक्ति वो अधिक से अधिक दो स्थायी समितियों का सदस्य बन सकता है। और आगे देखोगे तो लिखा होगा साथ में दो विषय विशेषज्ञों को समिति में सहयोजित किया जा सकता है, जिनको विषय का क्या हो, कुछ विशेष ज्ञान हो। ठीक है, चलो पहले यहां तक पहुंचते हैं अपन। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट है ग्राम पंचायत में अधिकतम तीन स्थायी समितियां होती हैं। मैंने क्या बताया है, ग्राम पंचायत में अधिकतम पांच स्थायी समितियां होती हैं, न कि तीन। स्टेटमेंट एक गलत। स्टेटमेंट दो, ग्राम पंचायत में अधिकतम पांच स्थायी समितियां होती हैं, तो हाँ यही मैंने बताया है, पांच स्थायी समितियां होती हैं। स्टेटमेंट टू जो है वो क्या है, सही। तीसरा स्टेटमेंट कहता है एक व्यक्ति अधिकतम दो समिति का सदस्य बन सकता है, तो मैंने वही बताया था, कोई भी व्यक्ति अधिकतम दो समितियों का सदस्य बन सकता है। ठीक है, तो ये हो गया स्टेटमेंट दो सही, स्टेटमेंट तीन सही। चौथा, समिति में अधिकतम दो विषय विशेषज्ञों को सहयोजित किया जा सकता है, तो मैंने यह भी बताया था समिति में अधिकतम दो, अधिकतम लिखा है ना, मतलब कम हो सकता है इससे, अधिकतम दो मतलब मैक्सिमम दो विषय विशेषज्ञों को सहयोजित किया जा सकता है। पांचवा लिखा है ग्राम सभा की स्थायी समितियों का नियंत्रण रखती है। तो मैं आपको बता दूं, ग्राम पंचायत की जो स्थायी समितियां होती है ना, इसका नियंत्रण ग्राम पंचायत के हाथ में होता है, न कि ग्राम सभा के हाथ में। क्लियर? और इसलिए ये जो स्टेटमेंट है ये क्या है, गलत है। छठवां स्टेटमेंट क्या है देखिए, तो सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्थिति में महिला पंच बैठक की अध्यक्षता करेगी। तो बैठक की अध्यक्षता के संबंधित ऐसा कोई स्टेटमेंट आपको कहीं भी पढ़ने को नहीं मिलेगा। समझ में आया? तो समितियां जो हैं उसमें अध्यक्षता तो जो रिस्पेक्टिव सभापति होते हैं वो करते हैं। ठीक है, सब में जाके सरपंच उप सरपंच नहीं करने लगते हैं, और साथ में नहीं होंगे तो महिला पंच करेगी, ऐसा भी कहीं लिखा हुआ नहीं है, इसीलिए ये स्टेटमेंट जो है वो क्या है, अपने आप में गलत है। ठीक है, तो हमें क्या बताना था, कौन-कौन से स्टेटमेंट्स सही हैं। तो देखिए स्टेटमेंट दो सही है, तीन सही है और चार सही है। तो स्टेटमेंट दो सही है, तीन सही है, चार। अब ऑप्शंस को देखो तो ऑप्शन सी में आपको दो तीन चार मिल जाने वाला है, मतलब ऑप्शन सी जो है ये हमारे दूसरे प्रश्न का सही आंसर है। ठीक है, चलिए तीसरे प्रश्न पर आते हैं। छत्तीसगढ़ में सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध गठन की कितनी अवधि तक अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। अब देखो, एक बेसिक फॉर्मूला याद रखना, तीन बटे चार बड़ा है किससे, दो बटे तीन से। तो उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के तीन बटे चार बहुमत से, जो कि कुल सदस्यों के दो बटे तीन से अधिक हो, अविश्वास प्रस्ताव पारित किया जा सकता है। मैंने क्या बताया, उपस्थित और मतदान करने वाले जो सदस्य हैं उनका तीन बटे चार बड़ा हो किससे, कुल जो सदस्यों की संख्या है उसके दो बटे तीन से। ऐसा होने से अविश्वास प्रस्ताव जो है उसे पारित किया जा सकता है। लेकिन यहां पर प्रश्न अवधि से है, तो अवधि के पर्सपेक्टिव में मैं आपको बता दूं कि इनका जो कार्यकाल होता है, किनका, सरपंच का या उप सरपंच का, उसके प्रथम वर्ष में, मतलब प्रथम एक वर्ष में नहीं ला सकते। मान लीजिए एक बार आ गया, असफल हो गया, तो अगले एक वर्ष तक फिर से नहीं ला सकते और उनके कार्यकाल के आखिरी छह माह बचे हों जब, या छह माह से कम है कह दूं, या आखिरी छह माह सीधा, तो उस कंडीशन में भी क्या है, अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। तो मैंने क्या बताया, जब उपस्थित और मतदान करने वाले तीन बटे चार कुल दो बटे तीन से अधिक हो जाएं, अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है, लेकिन इसे प्रथम एक वर्ष के भीतर नहीं लाया जा सकता है कार्यकाल के। अगर एक बार असफल हो जाए तो अगले एक वर्ष तक फिर से नहीं लाया जा सकता और कार्यकाल के आखिरी छह माह में भी ऐसा अविश्वास प्रस्ताव छत्तीसगढ़ में सरपंच और उप सरपंच के विरुद्ध लाया नहीं जा सकता। तो क्या पूछा है, गठन के कितनी अवधि, तो गठन के प्रथम एक वर्ष पे। ठीक है, चलिए अब गठन के प्रथम एक वर्ष की अवधि आप देखेंगे कहां लिखा है, तो लिखा है ऑप्शन बी में, एक वर्ष की अवधि तक। तो गठन की एक वर्ष की अवधि तक नहीं लाया जा सकता। अब ये दोनों गठन से नहीं है, ये अगला एक वर्ष है और ये आखिरी छह महीना है। ठीक है, तो गठन से एक वर्ष की अवधि तक लिखा है ऑप्शन बी में। तो ऑप्शन बी जो है ना, ये हमारे तीसरे प्रश्न का सही आंसर है। और इसी उपलक्ष्य में मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूं। चलिए अब क्या करते हैं, आ जाते हैं अपने चौथे प्रश्न पर। चौथा प्रश्न क्या है देखिए, जनपद पंचायत की सामान्य प्रशासन समिति के विषय में सही क्या है। ठीक है भाई, अब मैं बता दूं, जनपद पंचायत जो है उसकी सामान्य प्रशासन समिति इससे ऊपर से प्रश्न है, फिर से तीसरा कीवर्ड क्या है बताना है क्या सही है। ठीक, तो देखिए पहला स्टेटमेंट कहता है इसमें सदस्य जनपद पंचायत अध्यक्ष द्वारा नामित किए जाते हैं। दूसरा कहता है इसके सदस्य जनपद पंचायत के सदस्यों में से चुने जाते हैं। तीसरा कहता है इस समिति का सचिव जनपद पंचायत का मुख्य कार्यपालन अधिकारी होता है। चौथा स्टेटमेंट कहता है अन्य समितियों के सभापति इसके सदस्य होते हैं। पांचवा, विधायक जो जनपद पंचायत के सदस्य हैं समिति के पदेन सदस्य होते हैं। पांचवा कहता है जनपद पंचायत का उपाध्यक्ष इसका पदेन सभापति होता है। तो देखिए समान प्रशासन समिति के बारे में मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले इसका पदेन सभापति जो है वो कौन होता है, तो जनपद का अध्यक्ष होता है। जनपद अध्यक्ष जो है वो होता है इसका पदेन सभापति। अब इसके सदस्य कौन होते हैं, तो जो सभी समिति है उसके सभापति इसके पदेन सदस्य होते हैं। अभी सिर्फ क्वेश्चंस के हिसाब से डेटा देख रहा हूं, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूं, नहीं तो कुछ लोगों को समस्या होती है कि सर आप ना क्वेश्चंस में पढ़ाने लग जाते हो करके। ठीक, चलिए अच्छा, जनपद पंचायत की अगर मैं बात करूं तो जो समिति का गठन होता है वो समिति का गठन कैसा होता है, तो जो जनपद के सदस्य होते हैं उन्हीं के मध्य से समिति का गठन होता है। ठीक है भाई, अब स्टेटमेंट्स पर आते हैं। तो इसके सदस्य जनपद पंचायत अध्यक्ष द्वारा नामित किए जाते हैं, तो नामित नहीं किए जाते हैं। सभी जो समितियां बची उसके जो सभापति होते हैं वो इसके पदेन सदस्य होते हैं। समझ में आया? तो नामित नहीं किया जाता। सेकंड, इसके सदस्य जनपद पंचायत के सदस्यों में से चुने जाते हैं। तो मैंने बताया था कोई भी समिति हो जनपद पंचायत में, जनपद सदस्यों में से ही उसे बनाया जाता है। हालांकि कुछ सदस्यों को सहयोजित भी किया जा सकता है। क्लियर है? तो क्या सदस्यों में से चुने जाते हैं? तो जनपद सदस्यों में से यस चुने जाते हैं। इसके अगला स्टेटमेंट है इस समिति का सचिव जनपद पंचायत का मुख्य कार्यपालन अधिकारी होता है। मुख्य कार्यपालन अधिकारी मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ। तो याद रखना आपको जनपद पंचायत में सामान्य प्रशासन समिति जो है ना उसी का बस सचिव सीईओ खुद होता है, और बाकी जो समितियां हैं उसके लिए सीईओ किसी और को भी सचिव बना सकता है। क्लियर? तो क्या सीईओ इसका सचिव होगा? किसका? सामान्य प्रशासन समिति का? तो यस होगा।
चौथा स्टेटमेंट, अन्य समितियों के सभापति इसके सदस्य होते हैं, बता चुका हूं मैं आपको, चौथा सही है। पांचवा, विधायक, तो याद रखना जनपद पंचायत में अगर कोई विधायक सदस्य है तो वो प्रत्येक समिति जो है ना उसका क्या होता है, पदेन सदस्य होता है। समझ में आया? तो कोई भी विधायक जो कि जनपद पंचायत का सदस्य है वो प्रत्येक समिति में, हर जगह समिति गलत लिख रहा हूं, समिति ऐसा आएगा ना, ठीक है, समिति का पदेन सदस्य होता है और इसीलिए यह पांचवा स्टेटमेंट भी सही है। अब देखो छठवां, जनपद पंचायत का उपाध्यक्ष इसका पदेन सभापति, मैंने बताया था पदेन सभापति कौन होता है, अध्यक्ष होता है, ना कि उपाध्यक्ष। उपाध्यक्ष जो है ना शिक्षा समिति का पदेन सभापति होता है। क्लियर? तो ये जो छठवां स्टेटमेंट है ये कैसा है, तो गलत। अब देखो पता पूछता क्या है इसमें से, तो इसमें पूछा है कि कौन-कौन से स्टेटमेंट सही है। तो हमने परीक्षण करने पर पाया कि दो, तीन, चार और पांच सही है। अब देखिए जरा दो, तीन, चार, पांच कहाँ लिखा है, तो अगर आप देखेंगे ना तो ऑप्शन बी जो है इसमें आपको दो, तीन, चार और पांच दिया है, इसलिए ऑप्शन बी जो है ये हमारे चौथे प्रश्न का होने वाला है सही आंसर। ठीक है, अब आ जाते हैं किस पे, अपने पांचवें प्रश्न पर। जनपद पंचायत के अध्यक्ष के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित करने के विषय में क्या सही है? ठीक, अब प्रस्ताव जो है उसको कुल सदस्यों के पूर्ण बहुमत से पार या पारित करना होता है। तो पूर्ण बहुमत मतलब क्या हो जाता है, पचास परसेंट से अधिक। तो अगर जनपद पंचायत की भी बात करोगे तो यही फॉर्मूला है, तीन बटे चार ज्यादा हो जाए दो बटे तीन से, तो कुल के दो बटे तीन और उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के तीन बटे चार। तो उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का तीन बटे चार अगर अधिक हो जाए कुल सदस्यों के दो बटे तीन से, तो उस कंडीशन में क्या माना जाता है, अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया। तो कहीं भी पूर्ण बहुमत या पचास परसेंट से अधिक की बात नहीं होती, इसलिए स्टेटमेंट क्या है, गलत। अब देखिए हमें क्या बताना है, तो हमें बताना है इस क्वेश्चन में कौन-कौन से स्टेटमेंट्स सत्य हैं। अगला है प्रस्ताव उपस्थित तथा मतदान करने वाले सदस्यों के तीन बटे चार बहुमत से पारित होना चाहिए। तो बताया ही हूं मैं, तीन बटे चार से पारित होना चाहिए। ठीक है भाई। अगला है प्रस्ताव उपस्थित और मतदान करने वाले दो बटे तीन बहुमत से पारित होना चाहिए, नहीं, तीन बटे चार से होना चाहिए, गलत। चौथा, जो कि कुल सदस्यों के दो बटे तीन से अधिक हो, तो ये देख ही रहे हो जो कि कुल सदस्यों के दो बटे तीन से क्या है, अधिक दिख रहा है, इसलिए चौथा स्टेटमेंट भी क्या है, सही। पांचवा स्टेटमेंट कहता है ऐसे सम्मेलन या सम्मेलन की अध्यक्षता जनपद पंचायत का अध्यक्ष करेगा। तो भाई जब अध्यक्ष के विरुद्ध ही ला रहे हो तो अध्यक्ष कैसे अध्यक्षता कर सकता है? तो स्टेटमेंट गलत है। ध्यान रखेंगे, ऐसे सम्मेलन की अध्यक्षता डिप्टी कलेक्टर या उसका समकक्ष अधिकारी करता है। क्लियर? तो छठवां स्टेटमेंट जो है ना वो है सही स्टेटमेंट। क्लियर? तो हमें क्या बताना है, कौन-कौन से स्टेटमेंट सही है। तो हमने देखा है स्टेटमेंट नंबर दो सही है, चार सही है और स्टेटमेंट नंबर छह सही है। अब जरा सर्च करिए ऑप्शंस को, देखिए कहां पर दो चार छह लिखा है। तो आप देखेंगे कि ऑप्शन नंबर डी जो है ना, इसमें दो चार और छह लिखा है, इसलिए ऑप्शन डी जो है ये हमारे पांचवें प्रश्न का क्या है, सही आंसर है। ठीक, चलिए आ जाते हैं अपने छठे प्रश्न पर। जिला पंचायत की शिक्षा समिति के विषय में क्या सही है? तो देखना, शिक्षा समिति जो होती है जिला पंचायत में, इसमें आपको याद रखना है कि इसका पदेन सभापति जो है वो कौन होता है, तो उपाध्यक्ष। अच्छे से नहीं लिखा यार, मैं अच्छे से लिख देता हूं नीचे। जिला पंचायत का उपाध्यक्ष होता है इसका पदेन सभापति। साथ ही शिक्षा समिति में एक महिला और एक एससी या एक एसटी वर्ग का व्यक्ति होना चाहिए। अब आ जाते हैं प्रश्न पर, देखते हैं जिला पंचायत का अध्यक्ष इसका सभापति होता है, गलत है। सेकंड स्टेटमेंट कहता है जिला पंचायत का उपाध्यक्ष सभापति होता है, तो मैंने बताया उपाध्यक्ष होता है इसका पदेन सभापति, स्टेटमेंट सही है। तीसरा कहता है समिति के सदस्य सभापति का चुनाव करते हैं। भाई जब ऑलरेडी पदेन सभापति है तो काहे सभापति का चुनाव करेगा कोई, बताओ मेरे को। चौथा, समिति में एक महिला सदस्य का होना आवश्यक है, बताया हूं एक फीमेल सदस्य होती है, ठीक है। पांचवा, समिति में एक अनुसूचित जाति या जनजाति के सदस्य का होना आवश्यक है, तो यह भी बताया हूं कि एक एससी या एसटी सदस्य भी होना चाहिए समिति में। अगला है समिति में अन्य पिछड़ा वर्ग का एक सदस्य होना आवश्यक है, तो ऐसी कोई बात नहीं है, एक महिला और एक एससी या एसटी होना जरूरी है। क्लियर है? फिर से देखिए, कीवर्ड को ढूंढेंगे तो हमसे पूछा था कि सही क्या है, तो हमने क्या देखा है, दो सही हैं, चार सही हैं और पांच सही हैं। जरा ऑप्शंस पर नजर डालें तो क्या पता चलता है, हमें पता चलता है ऑप्शन नंबर डी दो चार पांच, यही मिल रहा है हमें। ठीक, तो ऑप्शन नंबर डी जो है ना वो है हमारे छठे प्रश्न का सही आंसर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, सातवां प्रश्न देखते हैं क्या है।
जिला पंचायत की संरचना के संबंध में क्या सही है, फिर से क्या बताना है, क्या सही है, और इसमें जिला पंचायत भाग रहा है, ये की संरचना के बारे में पूछा गया है। तो जिला पंचायत की अगर मैं संरचना बताऊं तो सबसे पहले इसमें कौन-कौन शामिल है बता देता हूं। तो एक तो होते हैं निर्वाचित सदस्य। तो जो जिला पंचायत जिसको वार्डों में विभाजित किया गया था, तो प्रत्येक वार्ड से जो मतदाता होते हैं वो प्रत्यक्ष रूप से वोट देकर निर्वाचित सदस्यों को लाते हैं। इसके अलावा होते हैं कौन, सांसद। कौन से सांसद, तो लोकसभा के भी और राज्यसभा के भी। तो क्या सभी लोकसभा के और राज्यसभा के सांसद? नहीं, लोकसभा के ऐसे सांसद जिनका निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः या अंशतः इस जिला पंचायत के क्षेत्र में आता हो और इनका निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः नगरी न हो, याद रखना नगरी न हो। अच्छा, राज्यसभा के कौन से सांसद? तो राज्यसभा के वे सांसद जिनका कि इस जिला पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत, याद रखेंगे आप लोग, कोई भी अगर ग्राम पंचायत है और उस ग्राम पंचायत की मतदाता सूची में नाम होना चाहिए उस राज्यसभा के सांसद का, तब वह सदस्यता धारण करेंगे किसकी, जिला पंचायत की। समझ में आया? तो मैंने क्या बताया, ऐसे सांसद पदेन सदस्य बनेंगे जो कि अगर लोकसभा से हैं तो क्या हो, तो लोकसभा के ऐसे सांसद जिनका निर्वाचन क्षेत्र क्या ना हो, पूरी तरह से नगरी ना हो, और साथ में उनका जो निर्वाचन क्षेत्र है पूर्णतः या अंशतः जिला पंचायत में आना चाहिए। ठीक, दूसरा, दूसरा क्या, दूसरा बता दिया। तीसरा, ऐसे एमएलए या विधायक जिनका निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः या अंशतः क्या हो, जिला पंचायत के अंतर्गत आए, और यह जो एमएलए या विधायक हैं इनका भी निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः क्या ना हो, नगरी। तो याद रखना सभी विधायकों को नहीं शामिल किया जाता, ऐसे विधायक जिनका निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः या पूरी तरह से नगरी ना हो उन्हीं को ही शामिल किया जाता है, नगरी ना हो, इसलिए कट बना रहा हूं। ठीक है, इसके अलावा याद रखना जिला पंचायत के अंतर्गत या उस जिला पंचायत के अंतर्गत जितने जनपद पंचायत हैं उस जनपद पंचायत में जो अध्यक्ष हैं वह भी पदेन सदस्य बनते हैं किसके, तो जिला पंचायत के। क्लियर? चलो तो यहाँ पर संरचना कंप्लीट हो गई। अब आ जाते हैं स्टेटमेंट्स का परीक्षण करते हैं। पहला है जिले के मतदाताओं द्वारा निर्वाचित सदस्य, तो ये देखा ही है मैंने बताया आपको निर्वाचित सदस्यों के बारे में। सेकंड, जिले के निर्वाचित लोकसभा सदस्य जिनका निर्वाचन क्षेत्र पूरी तरह से क्या ना हो, तो नगरी ना हो, यह भी यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है। तीसरा क्या है, जिले से निर्वाचित राज्यसभा सदस्य जिनका निर्वाचन क्षेत्र पूरी तरह से नगरी ना हो। देखो जिले से निर्वाचित राज्यसभा सदस्य तो जरूर बनेंगे सदस्य, लेकिन कब बनेंगे, अगर ग्राम पंचायत की मतदाता सूची में क्या हो, उनका नाम हो। समझ में आया, तब बनेंगे, नहीं तो नहीं बन पाएंगे। तो ये जो स्टेटमेंट है राज्यसभा, तो नगरीय क्षेत्र नहीं हो, नगरीय क्षेत्र हो, अगर ऐसा दे दे परीक्षण के लिए तो ये गलत हो जाएगा। अगर सिर्फ इतना देता कि जिले से निर्वाचित राज्यसभा सदस्य, फिर आगे लिख देता कि जिनका उस जिले के अंतर्गत किसी भी ग्राम पंचायत की मतदाता सूची में नाम हो, तो स्टेटमेंट को हम सही ले सकते थे। ठीक है, अभी भी कुछ लोग लड़ भिड़ जाएंगे, नहीं सर सही है करके, तो जो तर्क संगत है वो बात मैंने बता दी, बाकी आप लोग देख सकते हैं। चौथा, विधानसभा सदस्य जो उस जिले से निर्वाचित हैं। तो विधानसभा सदस्यों के बारे में या एमएलएस के बारे में मैंने बताया कि निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः अंशतः आना चाहिए, वो तो ठीक है, लेकिन साथ में मैंने यह भी बताया कि उनका निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः नगरीय ना हो, तो ऐसा कुछ नहीं लिखा है यहाँ पे, इसलिए ये गलत हो जाएगा। पांचवें स्टेटमेंट को देखो तो विधानसभा सदस्य जो उस जिले से निर्वाचित हैं और निर्वाचन क्षेत्र उनका क्या है, पूरी तरह से नगरीय नहीं है। स्टेटमेंट क्या है, सही। ठीक। छठवां स्टेटमेंट, जिले के जनपद पंचायतों के सभी अध्यक्ष, तो मैंने बता दिया है जिले के जनपद पंचायतों के सभी अध्यक्ष जनपद जो जिला पंचायत है उसका क्या होते हैं, तो पदेन सदस्य होते हैं। तो छठवां स्टेटमेंट भी सही। सातवां, जिले के जनपद पंचायत के 20% अध्यक्ष, तो मैंने क्या बताया है, सभी, तो जब सभी सही हैं तो 20% वाला तो गलत होगा ही। अब आप देखो क्या सही है, तो 1 2 5 6, आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, ऑप्शन डी जो है ना उसमें 1 2 5 और 6 लिखा है, इसलिए ये जो ऑप्शन डी है ये है हमारे सातवें प्रश्न का सही आंसर। ठीक है, चलिए आठवें प्रश्न पर आ जाते हैं। आठवां प्रश्न कहता है नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष की पदमुक्ति। तो देखें अब हम नगरीय व्यवस्था पर आ चुके हैं, तो नगर पालिका परिषद का जो उपाध्यक्ष है उसको क्या करना है, तो उसको पदमुक्ति कराना है। उसके विषय में क्या सही है। पहला स्टेटमेंट कहता है उसे अविश्वास प्रस्ताव द्वारा पदमुक्त किया जा सकता है, तो बिल्कुल कैसे पदमुक्त किया जा सकता है, तो याद रखना निर्वाचित पार्षदों में से एक बटे छः क्या करेंगे, लिखित रूप से अध्यापेक्षा देंगे किसको, तो जिला कलेक्टर को। फिर कलेक्टर जी क्या करेंगे, मीटिंग ऑर्गेनाइज करेंगे अतिशीघ्र, 10 दिन पहले इसकी सूचना देते हैं, सब बताया था डिटेल में आप लोगों को, यहाँ पे पूरा रिपीट नहीं कर रहा हूँ।
अच्छा, अब जो उस दिन मीटिंग होगी अविश्वास प्रस्ताव से संबंधित, उसमें याद रखना यह जो प्रस्ताव होगा उसको ना केवल निर्वाचित पार्षद ही ला सकेंगे। कौन ला सकेगा? केवल निर्वाचित पार्षद, कोई भी नहीं ला सकता। मतलब अगर कोई पदेन सदस्य है तो वो नहीं ला सकता, केवल निर्वाचित ला सकते हैं। इसलिए सेकंड स्टेटमेंट सही है। थर्ड स्टेटमेंट देखो, लिखा है कि प्रस्ताव पदेन सदस्य ला सकते हैं, तो ये गलत है। चौथा, सम्मेलन की अध्यक्षता परिषद का अध्यक्ष करेगा। नहीं, ध्यान रखना, ऐसे सम्मेलन की अध्यक्षता कोई विहित प्राधिकारी करेगा जो कि प्रथम श्रेणी का अधिकारी होगा। समझ में आया? तो प्रथम श्रेणी का अधिकारी ही करेगा। तो पांचवा सही है। छठवां, अब वो जो सम्मेलन है उसमें उपस्थित और मतदान करने वाले निर्वाचित पार्षद का दो बटे तीन जो बहुमत है, इससे प्रस्ताव स्वीकृत हो जाए और वह जो बहुमत है वो क्या हो, तो निर्वाचित जो पार्षद हैं कुल उस समय उसके आधे से अधिक हो जाए तो क्या होगा, अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाएगा और उपाध्यक्ष जो है उसे पदमुक्त किया जा सकेगा। क्लियर? तो छठवां स्टेटमेंट मैंने क्या बताया कि वह जो सम्मेलन था उसमें निर्वाचित पार्षद के दो बटे तीन, कैसे निर्वाचित पार्षद, तो उपस्थित और मतदान करने वाले, इनका तीन बटे सॉरी दो बटे तीन यार तीन बटे दो नहीं, दो बटे तीन बहुमत से अगर प्रस्ताव स्वीकृत हो जाए और ये जो दो बटे तीन का वैल्यू आ रहा है, मतलब दो बटे तीन गुणे उपस्थित और मतदान करने वाले निर्वाचित जो पार्षद हैं उनकी संख्या, अगर ये क्या हो जाए, बड़ी हो जाए, एक बटे दो और इधर लिखा है कुल, तो अगर यह अधिक हो जाए कुल संख्या के आधे से अधिक, अब कौन सी कुल संख्या, तो गठन या परिषद का गठन करने वाले जो कुल निर्वाचित पार्षद हैं उनके एक बटे दो सौ, एक बटे दो से क्या हो जाए अधिक, तो ऐसा प्रस्ताव पारित हो जाएगा, उपाध्यक्ष को पदमुक्त किया जा सकेगा। क्लियर? तो ये सब ऑलरेडी मैं डिटेल में पढ़ाया ही था जब मैं नगरीय स्वशासन पढ़ा रहा था आप लोग को। तो छठवां स्टेटमेंट क्या है, यह भी अपने आप में सही स्टेटमेंट है। फिर से बताना है क्या सही है, तो देखो एक दो पांच और छह सही है। तो एक दो पाँच छः कहाँ पे है, तो ऑप्शन नंबर सी में एक दो पाँच छः है, इसलिए ऑप्शन सी जो है ये होगा हमारे आठवें प्रश्न का सही आंसर। चलो नौवें प्रश्न पर आ जाते हैं। क्या है, नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष के निर्वाचन। तो एकदम इजी एक लाइन बताता हूं, याद रखना।
निर्वाचित पार्षदों में से निर्वाचित पार्षदों द्वारा, निर्वाचित पार्षदों में से निर्वाचित पार्षदों द्वारा। अगर इतना याद है तो बहुत आसान हो जाएगा प्रश्न। तो निर्वाचित पार्षदों में से निर्वाचित पार्षदों के द्वारा ही नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष का निर्वाचन किया जाता है। तो नगर पालिका परिषद के उपाध्यक्ष का निर्वाचन देखते हैं अब स्टेटमेंट्स को। उपाध्यक्ष परिषद के सभी सदस्यों द्वारा चुना जाता है? नहीं, मैंने बताया है निर्वाचित, सभी नहीं, निर्वाचित। अगला स्टेटमेंट, उपाध्यक्ष परिषद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, हाँ तो निर्वाचित सदस्य, ठीक है, सदस्य पार्षद कहलाते हैं ना भाई नगर पालिका के, तो पार्षद लिखा हूं, टेंशन मत ले लेना। तीसरा, मनोनीत सदस्य उपाध्यक्ष के तौर पर निर्वाचित हो सकते हैं? नहीं, मैंने बताया है निर्वाचित लोग करते हैं और निर्वाचित पार्षदों को ही करते हैं, तो मनोनीत का फिर से यहां कोई काम नहीं है। चौथा स्टेटमेंट, परिषद के निर्वाचित सदस्यों में से ही उपाध्यक्ष निर्वाचित होगा, तो सही बात है, दो बार, तीन बार, चार बार रिपीट कर चुका हूं, तो निर्वाचित पार्षद करते हैं, निर्वाचित पार्षद में से करते हैं। पांचवा, समान मत आने पर पीठासीन अधिकारी निर्णायक मत दे सकता है। देखो पीठासीन अधिकारी कौन है, तो ये सरकारी अधिकारी है। तो जब ये सरकारी अधिकारी है तो क्या ये सदन का सदस्य है? तो नहीं है। तो जब सदन का सदस्य नहीं है तो इसको मत देने का अधिकार कहां से मिल गया? स्टेटमेंट गलत। तो याद रखना, कभी भी ऐसा होता है तो क्या किया जाता है, लॉट से निर्णय लिया जाता है। तो स्टेटमेंट छह जो है ये अपने आप में क्या हो गया, सही हो गया। फिर से क्या बताना था, क्या सही है, तो देखिए दो सही है, चार सही है, छह सही। ढूंढिए दो चार छह कहाँ है, आपको ऑप्शन नंबर सी में दिख जाएगा दो चार और छह, इसलिए ऑप्शन सी जो है हमारे नौवें प्रश्न का है सही आंसर। फाइनली लास्ट क्वेश्चन है हमारा दसवां, इसको देख लेते हैं नगर पालिका की अवधि के विषय में। तो अवधि क्या होती है, तो आप लोग को पता है प्रथम सम्मिलन से साधारण रूप में पांच वर्ष की अवधि होती है। मान लीजिए इसका विघटन कर दे, कौन कर सकता है, राज्य सरकार। मैंने दो कंडीशंस बताए थे, मेरे को कमेंट करके बताना, मैंने दो कंडीशंस बताए थे कब किया जा सकता है। तो पांच वर्ष के पहले हो जाए और ऐसे हो जाए कि कार्यकाल छह माह से अधिक का बचा हो, तो शेष कार्यकाल के लिए उपचुनाव होते हैं। और अगर कार्यकाल छह माह से कम का बचा हो तो उपचुनाव की जरूरत नहीं है, बताया था आप लोगों को। ठीक है, स्टेटमेंट्स पर आते हैं। नगर पालिका की अवधि की गणना निर्वाचन परिणाम की घोषणा की तिथि से होता है? नहीं, मैंने बताया था प्रथम सम्मिलन से, गलत है स्टेटमेंट। सेकंड स्टेटमेंट, नगर पालिका की अवधि की गणना प्रथम सम्मेलन की तिथि से होती है, हाँ यही बात कर रहे हैं। पांच वर्ष की अवधि होती है तो सामान्य अवधि होती है पांच वर्ष की, बता दिया हूं। यदि नगरपालिका दो वर्ष में विघटित कर दी गई, मतलब कार्यकाल छह माह से अधिक का बचा है, दो वर्ष में विघटित कर दी गई तो नगरपालिका तीन वर्ष की अवधि के लिए गठित की जाएगी। तो बिल्कुल सही बात है, ये पहला कंडीशन बन रहा है कि छह माह से अधिक का कार्यकाल बचा है, तो भाई दो वर्ष मतलब छह माह से तो अधिक ही हुआ ना। यदि नगरपालिका दो वर्ष में विघटित कर दी गई तो नई नगरपालिका पांच वर्ष की अवधि के लिए गठित होती है क्या? नहीं, मैंने बताया है शेष कार्यकाल के लिए गठित होती है, ना कि पांच वर्ष के लिए। तो देखो शेष कार्यकाल क्या था, तो कुल पांच था, दो वर्ष में विघटित हो गई तो शेष कार्यकाल तीन वर्ष का। तो यहाँ पे देखो तीन वर्ष के लिए हो रहा था तो स्टेटमेंट सही है। यहाँ पे आप देखोगे तो पूरा नवीन चुनाव करा रहे हैं पांच वर्ष का, तो ये स्टेटमेंट क्या है, गलत। तो छह माह से अधिक का अगर कार्यकाल बचा है तो सिर्फ और सिर्फ शेष अवधि के लिए ही चुनाव होगा या उपचुनाव होगा, इसलिए पांचवा स्टेटमेंट क्या है, गलत है। अब आप देखो बताना था क्या सही है, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर दो सही है, तीन सही है और चार सही है। ऑप्शंस पर नजर डालने से पता चलेगा कि ऑप्शन नंबर बी इसमें ही दो तीन चार दिया है, इसलिए ये जो ऑप्शन बी है ये हमारा दसवें प्रश्न का होने वाला है सही आंसर। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने दस कुछ अच्छे प्रश्न जो कि कंसेप्चुअल्स थे, ठीक है, कुछ मॉडिफिकेशंस भी है, कुछ कुछ पेपर में आए भी हुए हैं, लेकिन मेरे को ऐसा लगा कि ये बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चंस है। अगर इस प्रकार के क्वेश्चंस को आप आसानी से बना लेंगे तो बाकी क्वेश्चंस आप बहुत ईजिली बना पाएंगे, ऐसा मेरा मत है। तो ऐसे प्रश्नों को लेकर मैं आया था। तो यहाँ पर पूरा का पूरा मेरा जो एमसीक्यू सीरीज है उसमें लगभग मैंने सोलह सोलह चार वीडियो में करा है, तो सोलह चौके चौंसठ हो गया और दस इसमें मतलब चौहत्तर, मतलब मोटा मोटा मान लो चौहत्तर पचहत्तर क्वेश्चंस को हम प्रैक्टिस कर चुके हैं। और थर्टी नाइन जो मेरे वीडियोस थे, कौन से वीडियोस, लाइव क्रैश कोर्स वाले जो फ्री क्रैश कोर्स चल रहा था उसका, तो उसमें भी लगभग हमने कुछ, मुझे ऐसा लगता है डेढ़ सौ क्वेश्चंस को देख ही लिया होगा। तो छत्तीसगढ़ में अभी तक मैंने आप लोग को दो सौ से अधिक प्रश्न, दो सौ ढाई सौ प्रश्न करा लिया है, ठीक है, पढ़ा भी दिया है। तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी एंड से मैंने काफ़ी एफर्ट कर दिया है। अब बाकी जो बचा है वो आप लोग के एंड से बचा है, दिन भी बहुत कम है। तो अब मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग पढ़ाई पर बहुत अच्छे तरीके से ध्यान दीजिए, क्वेश्चंस लगाइए, रिविजन करिए, कुछ नया पढ़ने जो है उसके चक्कर में मत रहिए, दिन नहीं बचा है। और अगर मेरे लायक कोई समस्या है, ऐसी कोई समस्या है जिसका लगता है कि मैं समाधान कर सकता हूं, तो हमेशा आपके साथ खड़ा हूं। आप बिल्कुल क्या करिए, मुझसे संपर्क करिए, जितनी हो सके मैं आपकी मदद ज़रूर करूंगा। तो इसी गुड विश के साथ, कामना के साथ मैं इस वीडियो को एंड करता हूं। कुछ लोग बोलते हैं सर वो कलेजा वाला है डायलॉग, तो मैं बता दूं, देखो कलेजा पूरा अपना मैं आप लोग के सामने रख दिया हूँ। अब भी नहीं समझ में आया तो इसको काट काट के खा लेना, ठीक है। चलिए तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देता हूं। अब आप लोग से मुलाकात प्री के बाद होगी, प्री के बाद मेंस के कोर्स में मैं आपसे करूंगा मुलाकात। तब तक के लिए thank you and take care.